हेलो फ्रेंड्स कैसी हो आप आशा है कि आप सब ठीक होगे तो फ्रेंड्स आज हम आपके लिए लेग रहा हैं समोसा रेसिपी हाँ आपने सई सुना आज हम आपको बताएंगी समोसे किस्ते और कैसी बनाया जाते हैं जो बहुत इजी तरीके से बनने वाले हैं तो उसके हमें जरूरत हो कि वन स्पून अजवाईन की तो देखिए यह मैंने छोटी चमच एक अजवाईन के लिए हुई है इसे मैं हाथों में प्रेश कर लूँगी और इसे अपनी मैदे के अंदर डाल लूँगी जो कि हमारे डाइजेशन के लिए काफी अच्छी होती है तो अब मैं इसमें डालेंगे मोहिन मैंने रिफाइंड ओल लिया हुआ है तो देखिए मैंने इसमें दो से तीन चमच छोटे मोहिन डाल लिया है और अब मैं इसमें डालूँगी स्वाद अनुसार नमक तो स्पून मैंने इसमें नमक डाल लिया है तो देखिए फ्रेंस मैंने इसम कि आफको मोहिं काफे त्रैके से मिला लेना है तभी आपकी समॉसे क्रस्पी और कुरकुरे बनेंगे अगर आपको अपना मोहन कम लगे तो तोड़ा सा ओडाल नीजीगा मैं इस में थोड़ा सव डाल रही हूँ आराई यौट स्पून डाले इस पूट्सहOR होता है अगर आप मोहयन नहीं डालेंगे तो समयững ही क्रिस्पी और कुरकुरे बिकल ही बनेंगी और मोहिन से आपके समोसे काफी स्वाधिश्ट भी बनते हैं और खाने में काफी अच्छे लगते हैं तो अब मैं आपको बता देती हूं कि आपको मोहिन इसमें कितना डालना था तो देखिए आप इस से आटे को लीजिएगा और देखिए अगर इस तरह आटा ही कठा हो है तो अब राएं थोड़ा थोड़ा पाणी अब मैं अधै डालँगी थोड़ा पानी इस तादे हमने मीडिम लिया हुा सूने काट अब लागा लेंगे थोड़ा थोड़ा दाले एक दम से ज़़्या पानी नहीं तो आपका जो लें भी मैं जाहिए हो जाएगा और आपको इसका मेडियम डोल लगाना है ना तो ज़्यादा लूज और नहीं ज़्यादा टाइट तो मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी सित्रे डाल दूँगी तो देखे फ्रेंज मैंने अपने आटा गुद लिया हैं मैंने अपने आटा नॉर्मल बनाया हैं आप देखे उते हो आपको इस प्रकाल का पना अटा रखना है तो देखे मैं इसे थोड़ा चिकना कर दूँगी ताकि इस पर उपर से उपर अप्रिना आए और इसे रेष्ट के लिए रख दूँगी तो देखे फ्रेंड्स ही मैंने पांट सी साथ आलू लिये हुए हैं अब मैं अपने अलू को क्रश कर लूँगी क्योंकि हमें अपने अलू का मिक्चर बनाकर तयार कर लेना है जो कि हम अपने समोसों के अंदर भरेंगी तो देखे से पहले मैं अपने अलू को क्रश कर लू तो देखिए आप देखिए मैं अपनी गज पर कड़ाई रख ली है तो देखिए मैं अब इसमें और डाल लोंगी तो देखिए हमारा ओय गरम होचका है अब हम इसमें डालेंगी वन पून जीरा तो अब मैं डालूंगी ओनियंस जो की मैंने बारी काट रखे हैं तो स्ट्ची आखिए मेंस मालाजशा से दन्लाख डाल दी стрजाया है कि हमारी तोरी मतर भी उची के अंतर पक जाए और में बॉंड़लिंगी तो देखिए मैं अब इसे में डालूँगी थोड़ा सा नमक ताकि हमारी जो मटर हैं जाब दिख जाएं अब मैं डालूँगी कटे हुई हरी मिर्च जो कि मैंने बारे काट ली थी और इसे भी हिला दूँगी और अब इसके दिना जाएंगे कुछ मसाले मसालों मैंने लिया हुआ है धनिय पाउडर, गरम मसाला, लाल मिच पाउडर, अब मैं इसे हिला दूँगे, अब मैं इसे डालूँगी हल्दी पाउडर, तो देखिए, हमारे मसाले अच्छी से पक चुके हैं, आप देख सकते हो, अब इसमें डालेंगे अपने अलू जो कि मैंने करश कर लिये थे, तो देखि हमारे मसाला बनकर तैयार हो चुका हैं, तो अब मैं इसे अपने बाउल में निकाल लूँगे, ताकि हमारे या पेज़े से थे, अब मैं इसे थंदा हो जाए, तो देखिए, नहीं ने अपने आटे के लिए रखा था, आप देख सकते हूँ, अब आपने पैसे के और गूत लेती हूं और इसमें से हाफ ले ले लेती हूं और अब अब इससे बेल लंगी थोड़ा से चिकना हाथ लगाख लेती हूं आ मैंने दोनों तरफ इस पर चिकना हाथ लगा लिया है और अब मैं इसे बेल लूँगी क्योंकि हम इसका समोसा बनाना है तो पहले हम इसे रोटी की तरह चारो तरफ से बेल लेंगी इसको इसके आप बेल लेंगे की जैदा मोटा बल कुल ना भी तो देखी अब देख सकते हैं मैंने इसकी घोलोटी बना ली घ rely बना लूए तो देखे दिया मैंने इसे बेल ले लेया है और बिल्कुल गोलाकर में बना दिया है अब मैं इसे का समोसा बनाऊँगी आप मैं इसे उठा तरफ तरफ पाने लगा देती हूं थोड़ा तो देखेंगे बाहत्व पर थोड़ा पानी लगाऊंगी आफिक्ट हमारा इसमोसा में मसाला बना कर तयार किया था उसमोसे में भर लूँगे तो जितना आप मसाला इसमें डाल दो डाल सबको उतना डाल लीजिए गा अब देख सकते हो और अब मैं इस तर लगा के इसे मोड लूँगी देखें आप मैं सब पहले यहीं पर्त इसे यहाँ पर पहुंचाकर इसे बंद कर दूए आप इसके भी अंदर थोड़ा थोड़ा पानी लगा लेंगी ताकि आपका समोसा अच्छे से चिपक जाए और बीच में बिल्कुल ना खुले तो देखिए मैंने इस तरफ से भी से काफी अच्छे से बंद कर लिया है आप दो जरूरी स्ट्रें बंद कर लें तो देखि हमारा समोसा बनन कर तयार हो चुका है आप देख सकते हो इसी प्रकार मैं अपने सभी समोसे बंदा बना के रख लूंगी अब मैं इसे अपने बलें rolled लेती हूँ और दूसरा समोसा भी सी त्रें मैं उठा कर तो देखी फ्रें अगवापको वे उपर की तरफ रखना है और इस तरह इसे चिपका देना है तो देखिए मैंने इसे चिपका लिया है और फिर इस इस परकार कटोरी सी बना कर इसमें आलो बर लेना है तो देखे, फ्रेंड्स मैं USE थोड़ा सा मोड लेती हूं और इसकी, इस स्टफिंग को अच्छे से अंदर की तरफ दबा दबा के भर लेती हूं और इसके चारों तरफ से पानि लगा लेती हूं और सबसे पहले में पहले इसे बन करूंगी और तौनों तरफ से लगर दबादा Obrig अमध्या स्मोशा एंवी बनकर तयार हो चुका है इसे भी में रख लेती हूं तो देखे अचित्व एपको आप देख सब्सक्रा हो सही अब अब मैं इसे त्रीक से मैंने आपको पता है इस पर्कार बना लिजी का यह मैंने मय oyla प्नी थैया था, दिरदेए करके अपने समोस अ को अपने ओ इल में छोड़दूगी हमे अपने समोस को तलना है तौण जब आपके समोस हे थीर धीर बनेंगे तब ही आपके समोसी क्रस्पिश होनगी आप इसे लो फ्लेम पर ही पकाई तो फ्रेंज आप देख सते हैं हमने अपनी लो फ्लेम कर रखी हो और हमारे समोसे धीरे धीरे बन रहे हैं आपको इसे धीरे धीरे इसी तरह पका लेना है इसे पकाने में आपको 5-10 मिट आराम से लग जाएगी क्योंकि आप इसे लो फ्लेम पर पका रहे हैं इसलिए अगर आपने इसे हाई फ्लेम पर पकाया तो आपकी समोसे अंदर से एकचे रह जाएंगे तो आप इसे परकार इसे धीरे धीरे पका लेजिएगा झाल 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 झाल